डियर फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले।
अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं kamran और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा reticulocyte counting procedure के मुतालिक, जिसे रेटिक काउंट टेस्ट भी कहा जाता है। डियर व्यूवर्स, आज reticulocyte counting procedure में जो चीज़ें मैं कवर करूंगा वो है कि reticulocyte क्या है, reticulocyte counting procedure की इंपॉर्टेंस क्या है, डायग्नोस्टिक इंपॉर्टेंस क्या है, नॉर्मल रेंज reticulocyte की ब्लड में कितनी है, reticulocyte counting procedure के लिए स्पेसिमन कौन सा लिया जाता है, reticulocyte counting procedure के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, प्रोसीजर क्या है reticulocyte counting का, reticulocyte की ब्लड में हम किस तरह से कैलकुलेशन करेंगे ताकि इसकी रेंज का हमें पता चल सके, वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से reticulocyte का जो लेवल होता है वो ब्लड में इंक्रीज़ हो जाता है और वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से reticulocyte का लेवल जो होता है वो ब्लड में लो हो जाता है। डियर व्यूअर्स, सबसे पहले हम जानेंगे कि reticulocyte क्या है। तो reticulocyte basically immature red blood cells होते हैं और ये जब बोन मेरो से आते हैं खून में तो एक दिन के लिए ये खून में रहते हैं और एक दिन बाद ये फिर मैच्योर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं और प्रॉपरली ये रेड ब्लड सेल बन जाता है। Reticulocyte के अंदर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसे RNA कहा जाता है डियर व्यूवर्स, और ये RNA बहुत ज़्यादा हेल्प करता है reticulocyte की मैच्योर होने में। यहाँ पर आप इस पिक्चर में देख सकते हैं जो कि reticulocyte है और इसमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो नज़र आ रहा है, जो ब्लू कलर के थ्रेड्स नज़र आ रहे हैं, तो ये RNA के रेमिनेंट्स हैं, थ्रेड्स ऑफ RNA हैं। ये दूसरी पिक्चर भी आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी क्लियर है और इसमें भी जो reticulocyte सेल्स हैं तो ये बहुत ज़्यादा क्लियरली नज़र आ रहे हैं जिसमें RNA के थ्रेड्स मौजूद हैं। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि reticulocyte counting टेस्ट की इंपॉर्टेंस क्या है, डायग्नोस्टिकली ये क्यों इंपॉर्टेंट है। तो पहली बात, इससे बोन मेरो के फंक्शन का पता लगाया जा सकता है कि बोन मेरो ठीक काम कर रहा है या नहीं कर रहा। दूसरा, इसकी मदद से, इस टेस्ट की मदद से हम मुख्तलिफ़ एनीमियाज़ के बारे में जान सकते हैं और फ़र्क मालूम कर सकते हैं एनीमियाज़ के बीच में। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि नॉर्मल रेंज reticulocyte की क्या है ब्लड में। तो जो एडल्ट्स हैं मेल और फीमेल, उसमें 0.2 टू 2% तक ये नॉर्मल होता है और जो इन्फेंट्स होते हैं, जो माँ का दूध पी रहे होते हैं उस एज में जो बच्चे होते हैं इन्फेंट्स, तो उनमें 2 टू 6% ये नॉर्मल होता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि स्पेसिमन कलेक्शन क्या किया जाता है reticulocyte counting के लिए। तो EDTA tube में जो मखसूस निशान होता है वहाँ तक ब्लड लिया जाता है, अच्छी तरह से मिक्स किया जाता है और फिर EDTA blood से reticulocyte counting जो है वो की जाती है और इसका प्रोसीजर लगाया जाता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि reticulocyte counting procedure के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। तो सबसे पहले हमें reticulocyte stain चाहिए होता है जो कि असल में मिथाइलिन ब्लू होता है। इसके अलावा हमें ऑटोमेटेड पिपेट चाहिए होगा, ग्लास स्लाइड्स चाहिए होंगी, इंक्यूबेटर चाहिए होगा, अगर इंक्यूबेटर नहीं है तो हम वाटर बाथ से भी काम चला लेते हैं। एक स्प्रेडर की ज़रूरत होगी जिससे हम स्लाइड बना सके, EDTA ब्लड की ज़रूरत होगी और लास्ट में माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होगी। डियर व्यूअर्स, अभी स्टार्ट करते हैं प्रोसीजर को। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 100 माइक्रोलीटर मिथाइलिन ब्लू स्टेन लेंगे और एक ग्लास ट्यूब में उसे डाल देंगे। इसके बाद 100 माइक्रोलीटर हम EDTA ब्लड लेंगे और वो भी डाल देंगे हम इसी टेस्ट ट्यूब में। EDTA ब्लड और मिथाइलिन ब्लू के स्टेन को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 37 सेंटीग्रेड में रख देंगे इंक्यूबेटर में या वाटर बाथ में 30 मिनट के लिए। 30 मिनट के बाद जब आप इस ट्यूब को निकालेंगे तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आप इसकी स्लाइड बनाएं। तो स्लाइड बिल्कुल आप ऐसे ही बनाएंगे जिस तरह से ब्लड फिल्म बनाई जाती है, उस तरह से आप स्लाइड बनाएंगे और माइक्रोस्कोप से ऑयल इमर्जन लेंस की मदद से आप इसे ऑब्ज़र्व करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पिक्चर में कि आपको जो reticulocyte सेल्स हैं वो इस तरह से नज़र आएंगे कि इसमें जो पर्पल या ब्लू कलर के RNA के थ्रेड्स जो हैं वो नज़र आ रहे होंगे। डियर व्यूअर्स, अभी हम इसके फार्मूला पे बात करते हैं कि आप किस तरह से कैलकुलेट करेंगे reticulocyte सेल्स को। तो दो फार्मूला यूज़ होते हैं। पहला फार्मूला ये है कि आप कम अज़ कम माइक्रोस्कोप की मदद से 100 reticulocyte सेल्स काउंट करेंगे और इसके साथ RBC सेल्स भी काउंट करेंगे। अगर आपने 100 reticulocyte सेल्स काउंट किए हैं और उसमें जो आपने RBC काउंट किया है तो वो 2500 हैं, तो आप क्या करेंगे कि 100 जो है, जो reticulocyte count है, उसे आप मल्टीप्लाई कर दोगे 100 पे, इसे आप तकसीम कर दोगे, डिवाइड कर दोगे 2500 पे, और जो आपके पास रिजल्ट आएगा तो वो आपका रेटिक काउंट होगा। दूसरा जो फार्मूला है वो इंतहाई आसान है डियर व्यूअर्स। उसमें आप क्या करोगे, कम से कम 10 फील्ड्स देखोगे आप एक स्लाइड में और जितने reticulocyte आपको नज़र आएंगे उसे आप मल्टीप्लाई कर दोगे पेशेंट के हीमोग्लोबिन लेवल पर, जो उसकी HB का लेवल होता है, और इसे डिवाइड कर दोगे, तकसीम कर दोगे 150 पर, जो नतीजा आपके पास आएगा वो आपका रेटिक काउंट होगा। डियर व्यूअर्स, अब हम उन वजूहात पर बात करेंगे जिसकी वजह से reticulocyte count ब्लड में इंक्रीज़ हो जाता है। तो इसमें है kidney disease, haemolytic disease of newborn, chronic blood loss, acute bleeding, haemolytic anaemia और सिकल सेल anemia में भी reticulocyte count ब्लड में इंक्रीज हो जाता है। डियर व्यूअर्स, अब उन वजूहात पर बात करेंगे जिसमें reticulocyte count नॉर्मल से भी कम हो जाता है। इसकी वजह है bone marrow failure, cirrhosis, side effect of radiation therapy जो कैंसर में कराई जाती है, aplastic anaemia, iron deficiency anaemia, vitamin B twelve deficiency और फोलिक एसिड डिफिशिएंसी में जो reticulocyte है उसकी काउंट नॉर्मल से भी कम हो जाती है। Thank you so much dear viewers, that was all about reticulocyte counting procedure. उम्मीद है आप लोगों ने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।